नमस्कार, मैं चंदन उपाध्याय आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Psychology Wale Guru Ji में। आज की क्लास में हम M.A. 1st year प्रथम सेमेस्टर पेपर फोर्थ के जिस महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में चर्चा करने वाले हैं वह है शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है, इसका अर्थ क्या है, इसका परिभाषा क्या है और क्या इसका क्षेत्र है। आपके पेपर का पेपर फोर्थ का नाम है तंत्रिका मनोविज्ञान की मूल बातें। ये जो आपका पेपर है वो नई शिक्षा नीति के अनुसार है। पहले इस पेपर का नाम था व्यवहार के दैहिक आधार, और ये दोनों जो पेपर का टाइटल, ये दोनों शारीरिक मनोविज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा है, शारीरिक मनोविज्ञान उसके अंतर्गत आता है। तो सिलेबस को शुरू करने से पहले पहले विषय क्या होता है उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो आज की क्लास में हम पेपर फोर्थ का इंट्रोडक्शन का क्लास लेने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं कि शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है। इसलिए आप क्लास में लास्ट तक बने रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है। देखिए, जैसा कि इसके हेडिंग से ही स्पष्ट हो जाता है कि शारीरिक मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा जिसमें शरीर से संबंधित तथ्यों का या विषयों का अध्ययन किया जाता है, उसे शारीरिक मनोविज्ञान किया जाता है। ठीक है, ये तो सामान्य अर्थ हो गया, लेकिन जब हम इसके गहराई में जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि आखिरकार शारीरिक मनोविज्ञान में क्या-क्या अध्ययन किया जाता है। देखिए, शारीरिक मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत नाड़ी संस्थान, ठीक है, नर्वस सिस्टम, क्या है ये, नर्वस, आर भी रहेगा, नर्वस सिस्टम और व्यवहार के संबंधों का अध्ययन किया जाता है। एकदम सिंपल आपको हमने अर्थ बताया है कि कोई आपसे पूछ दे कि शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है तो आप फटाक से ये कहिए उससे कि शारीरिक मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत नाड़ी संस्थान यानी कि नर्वस सिस्टम, ठीक, नर्वस सिस्टम में केंद्रित तंत्रिका तंत्र होता है, परिधि तंत्रिका तंत्र जिसमें मस्तिष्क होता है, सुषुम्ना होता है और इत्यादि चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, इसका और व्यवहार के संबंधों का मतलब कि जैसा कि आप जानते हैं कि मनोविज्ञान में किस बात का अध्ययन किया जाता है, व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। और शारीरिक मनोविज्ञान में इस बात का अध्ययन किया जाता है कि जब व्यक्ति कोई व्यवहार करता है तो उसके नर्वस सिस्टम में क्या चेंज होता है, ठीक है, और कैसे, जैसे कोई व्यक्ति व्यवहार कर रहा है, कोई व्यक्ति प्रत्यक्षीकरण कर रहा है, कोई व्यक्ति अधिगम कर रहा है, कोई व्यक्ति सो रहा है, ठीक है, कोई व्यक्ति भूखा है, प्यासा है, तो उससे इससे उसके मस्तिष्क में या उसके शरीर में क्या परिवर्तन होते हैं, क्या रासायनिक परिवर्तन होते हैं, क्या ग्रंथियों में परिवर्तन होते हैं, तो इसी को शारीरिक मनोविज्ञान कहते हैं। जब हम जब भी व्यवहार के विभिन्न पहलुओं, ठीक है, ये व्यवहार के पहलुओं को प्रत्यक्षीकरण, अधिगम, अभिप्रेरणा, संवेग, स्मृति, इच्छाओं इत्यादि के शारीरिक कारणों को जानने का प्रयास करते हैं, तो यह शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। यानी कि जैसे किसी व्यक्ति को बुखार हो गया है या तो किसी व्यक्ति को कोई तकलीफ है तो वो डॉक्टर के पास जाता है, तो डॉक्टर चेक करके बताता है कि इसको बुखार है, उसका दवा देता है, ठीक है। उसी प्रकार से शारीरिक मनोविज्ञान में क्या होता है, व्यक्ति जो व्यवहार कर रहा है तो वो व्यवहार क्यों कर रहा है, उसका शारीरिक कारण क्या है, ठीक है, उसका ग्रंथि कारण क्या है, उसका रासायनिक कारण क्या है, इस सबको, इस सब का अध्ययन किसके अंतर्गत होता है, शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत होता है, ठीक। शारीरिक मनोविज्ञान का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, मस्तिष्क, ठीक, माइंड, मेरुरज्जु, ठीक, जिसको हम रीढ़ की हड्डी बोलते हैं, ज्ञानेंद्रियां, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से आप ज्ञान प्राप्त करते हैं, पांच प्रकार की ज्ञानेंद्रियां हैं, आँख, कान, नाक, जीवा, त्वचा, मांसपेशियां, मसल्स, व्यक्ति व्यवहार करता है तो उसमें मसल्स का भी बहुत ज़्यादा योगदान होता है, तथा ग्रंथियां, ठीक है, जैसे थायराइड ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि, ये सब ग्रंथियां हैं ना, ग्रंथियों की संरचना एवं क्रियात्मकता, ठीक है। यानी कि मेन जो शारीरिक मनोविज्ञान का उद्देश्य है मस्तिष्क, मेरुरज्जु, ज्ञानेंद्रियां, मांसपेशियां तथा ग्रंथियों की संरचना, मतलब इनका कैसा बनावट होता है और इनका क्या क्या कार्य होता है, ठीक है, एवं क्रियात्मकता, क्रिया, क्रियात्मकता मतलब कैसा इनका कार्य होता है। जब व्यक्ति व्यवहार करता है तो उसके व्यवहार के जब वो करता है तो उसमें इनमें क्या चेंजेज आती है, उसी का अध्ययन क्या है, शारीरिक मनोविज्ञान करता है। इसके द्वारा विभिन्न व्यवहारों के शारीरिक कारणों का पता लगाया जाता है, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति जो है असामान्य व्यवहार कर रहा है या कुछ व्यक्ति जो है एकदम अजीब व्यवहार कर रहा है तो व्यवहार के पीछे उसके नर्वस सिस्टम का क्या हाथ है, इसके बारे में अध्ययन शारीरिक मनोविज्ञान करता है। यह जाना जाता है कि शरीर के किन भागों द्वारा उनका संचालन होता है, ठीक है। जैसे कोई व्यक्ति है, वो किसी व्यक्ति को अच्छे से प्रत्यक्षीकरण नहीं कर पा रहा है या उसमें अधिगम की न्यूनता है, सीख नहीं पा रहा है, तो आखिर आखिर अधिगम जो करता है व्यक्ति तो उसके पीछे उसके शरीर में कौन सा ऐसा ग्रंथि है या कौन सा ऐसा तंत्रिका तंत्र है जो उत्तरदायी है, ठीक है, इस बात का अध्ययन होता है। शारीरिक मनोविज्ञान के स्वरूप को संबंध में, स्वरूप के संबंध में दो बातें पाई जाती हैं, यानी कि शारीरिक मनोविज्ञान के नेचर या स्वरूप के संबंध में दो बातें मुख्य रूप से दृष्टिगोचर होती हैं। पहला क्या है, व्यवहार। व्यवहार आप जानते हैं कि मनोविज्ञान के मुख्य विषय वस्तु क्या है, व्यवहार। मनोविज्ञान की कितनी भी शाखाएं निकल जाए लेकिन उसका केंद्र में क्या होगा, उसकी विषय वस्तु व्यवहार, ठीक है।
और क्या है, शरीर के विभिन्न अंगों से संबंधित मानसिक प्रक्रिया है। ठीक, व्यवहार चाहे जिस प्रकार का हो सदैव मांसपेशी कार्यशीलता से निर्मित होता है। यानी कि जब आप कोई व्यवहार करते हैं, जैसे हमने आपसे कहा कि खड़े हो जाइए, तो आप व्यवहार खड़े होने कर रहे हैं तो उसमें क्या है, मांसपेशियों के साथ साथ आप खड़े हो रहे हैं। मांसपेशियों, जब मांसपेशी आपका कार्य कर रहा है तब क्या है, आप खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हो, बैठ रहे हैं। हमने कहा कोई चीज़ उठा लीजिए तो उसमें भी आप क्या है, आपकी मांसपेशियां मदद करती हैं। ठीक, तो ये जो है इनके स्वरूप को समझने के लिए दो बात ये में मुख्य रूप से दृष्टिगोचर होती है। पहला व्यवहार, दूसरा शरीर के विभिन्न अंगों से संबंधित मानसिक प्रक्रिया। मतलब शरीर के जो विभिन्न अंग है उससे संबंधित मानसिक प्रक्रियाएं क्या होती है। अब कुछ परिभाषा के माध्यम से शारीरिक मनोविज्ञान क्या होता है इसको और भी ज़्यादा स्पष्ट करने की कोशिश करूंगा। पहला है मार्गन और स्टेलनर 1950, ये कहते हैं कि शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत विषयों शरीर विज्ञान, ठीक है, विषयों मतलब शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत विषय आता है शरीर विज्ञान, ठीक, एवं मनोविज्ञान को मिश्रित कर यह अध्ययन किया जाता है कि किस प्रकार शारीरिक क्रियाएं व्यवहार संबंधी समायोजन से संबंधित होती हैं। ठीक, मार्गन और स्टेलनर 1950 का कहना है कि शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत मनोविज्ञान और शरीर विज्ञान दोनों को मिलाकर, ठीक है, किस बात का अध्ययन किया जाता है कि व्यक्ति जो शारीरिक क्रियाएं करता है वो शारीरिक क्रियाएं करता है उसका, और शारीरिक क्रियाओं के माध्यम से किस प्रकार से व्यक्ति कहीं भी अपने आप को समायोजित कर लेता है। ठीक है, मनोविज्ञान व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन करता है और ये शारीरिक मनोविज्ञान क्या करता है, व्यक्ति के व्यवहार जब वो करता है तो उसके मस्तिष्क में क्या परिवर्तन। जैसे आपको एग्जाम्पल हम बताते हैं कि जब भी आप किसी वस्तु को देखते हैं तो पहले उसकी संवेदना बनती है। ठीक है, संवेदना मतलब क्या होता है, किसी वस्तु का अर्थहीन ज्ञान। संवेदना जब होती है तो आपके जो न्यूरॉन्स होते हैं उसमें क्या है, तंत्रिका आवेग उत्पन्न होता है। और तंत्रिका आवेग उत्पन्न होकर क्या होता है कि वो मस्तिष्क के विशिष्ट कार्टेक्स के विशिष्ट भाग में जाता है। जब कार्टेक्स के विशिष्ट भाग में जाता है और वहां पर जाने के बाद उसके बगल में साहचर्य क्षेत्र होता है। साहचर्य क्षेत्र से में क्या है, आपके पुराने जितने भी अनुभव सूचनाएं हैं वो स्टोर होती हैं। तो वो वहां से बताता है, अगर उसमें स्टोर है पहले से वो बताता है कि अमुक वस्तु वस्तु ये है, तब आप, आप आपको उस वस्तु का प्रत्यक्षीकरण होता है। जैसे आप अभी क्लास को देख रहे हैं, इस टॉपिक को देख रहे हैं, हम पढ़ा रहे हैं, तो इससे संबंधित मैटर आपके दिमाग में पहले संरचना होगी तो आप तुरंत प्रत्यक्षीकरण करते हैं। जैसे कंप्यूटर है, जैसे गूगल है, गूगल पे आप टाइप कुछ भी लिखते हैं तुरंत सर्च करके आ जाता है, लेकिन उसके पीछे गूगल का बहुत बड़ा ऑफिस है, कई हजार कर्मचारी काम करते हैं, तब जो है कि आप जो है कुछ भी सर्च करते हैं तो वो आ जाता है। तो इसी प्रकार से हमारा माइंड है, उसमें प्रोसेस इतनी जल्दी होती है कि आपको पता नहीं चलता है, लेकिन प्रोसेस जरूर होता है।
अगला परिभाषा हमने लिया वेंगर जोन्स और जोन्स का। ये कहते हैं कि शारीरिक मनोविज्ञान आंगिक अंग, आंगिक मतलब अंग से संबंधित प्रक्रियाओं, आंगिक प्रक्रियाओं और व्यवहार के मध्य संबंधों का अध्ययन है। ठीक, यानी कि जब हम कोई व्यवहार करते हैं तो उससे इसमें क्या है, अंगों का क्या योगदान होता है, शारीरिक अंगों का, उन दोनों के मध्य का क्या है, ये अध्ययन है। आगे आगे हम बात करते हैं, आगे हम बात करते हैं शारीरिक मनोविज्ञान का क्षेत्र क्या होता है। ठीक है, शारीरिक मनोविज्ञान का आ, मतलब शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत बेसिकली किन किन बातों का अध्ययन किया जाता है इसके बारे में हम आ, देखते हैं। देखिए, शारीरिक मनोविज्ञान का क्षेत्र मुख्यतः शरीर विज्ञान, ठीक, और मनोविज्ञान से मिलती जुलती है। ये दोनों को मिलाकर मनोविज्ञान और शरीर विज्ञान से मिलती है। जैसे शरीर विज्ञान में क्या होता है कि जो विभिन्न प्रकार के शरीर से संबंधित अंग होते हैं उनकी संरचना और कार्य क्या होता है उसके बारे में अध्ययन किया जाता है। जब उसको मनोविज्ञान से जोड़ दिया जाता है तो ये देखा जाता है मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है, तो व्यक्ति जो व्यक्ति या प्राणी जो व्यवहार कर रहा है तो वो जब व्यवहार करता है तो उसके मस्तिष्क में, उसके शरीर के अंगों में क्या परिवर्तन आता है, इसी बात का अध्ययन आपका शारीरिक मनोविज्ञान करता है। शारीरिक मनोविज्ञान का ज्ञान तब तक पूर्ण नहीं होता जब तक कि शरीर रचना, शरीर में जो विभिन्न प्रकार के अंग है उनकी रचना और जीव रसायन, जीव रसायन यानी कि क्या है कि बायोलॉजिकल केमिकल, बायोलॉजिकल केमिकल यानी कि जो विभिन्न प्रकार की ग्रंथियां आपकी हैं, अंतःस्रावी ग्रंथि, बहिःस्रावी ग्रंथि, उनसे जो जो हार्मोन्स निकलते हैं उसको क्या है, जीव रसायन कहा जाता है। जीव से निकलने वाला रसायन का अध्ययन न किया जाए। शारीरिक मनोविज्ञान के क्षेत्र में हम यह अध्ययन करते हैं कि किस प्रकार शारीरिक रचना और उसकी कार्य प्रणाली संचालित होती है। ठीक है, शरीर शरीर के विभिन्न अंगों की रचना क्या है और उन रचनाओं और उन शरीर के अंगों की जो रचना है उनसे किस प्रकार का व्यक्ति जो है व्यवहार करता है, किस प्रकार से किन किन कार्यों को करता है, तथा अनुक्रिया तंत्र का क्या महत्व है, अनुक्रिया तंत्र का क्या इंपॉर्टेंस है। अनुक्रिया तंत्र के अंतर्गत क्या आता है, नाड़ियां, तंत्रिका तंत्र जिसमें मस्तिष्क और सुषुम्ना इत्यादि आ जाता है, मांसपेशियां तथा ग्रंथियां होती है। ठीक, मार्गन और स्टेनर ने इनके क्षेत्र बतलाए हैं। किसका क्षेत्र बतलाया है शारीरिक मनोविज्ञान? क्या है पहला, सबसे पहला क्षेत्र संवेदी कार्य। संवेदी में संवेदना आता है। संवेदना आपको हमने अभी बताया था कि किसी वस्तु का अर्थहीन ज्ञान संवेदना होता है। तो सबसे पहला शारीरिक मनोविज्ञान का ये इस बात का अध्ययन करता है कि कोई वस्तु जब किसी वस्तु की संवेदना प्राप्त होता है, संवेदना किससे प्राप्त होता है, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से ही कोई संवेदना हमारे मस्तिष्क में पहुंचती है। तो वो जो संवेदना व्यक्ति को प्राप्त होता है, तो संवेदना प्राप्त होने पर उसके मस्तिष्क में, ठीक है, क्या-क्या परिवर्तन होते हैं और कैसे एक व्यक्ति किसी संवेदना को प्रत्यक्षीकरण में बदलता है, इन सभी बातों का अध्ययन क्या है आपके शारीरिक मनोविज्ञान में किया जाता है। तो सबसे पहला जो क्षेत्र है संवेदी कार्यों को, ये क्या है, शारीरिक मनोविज्ञान इस बात का अध्ययन करता है। दूसरा कार्यवाही क्रियाएं, ये तो संवेदी क्रियाएं हैं कि संवेदी संवेदना जाके मस्तिष्क में जो है प्रत्यक्षीकरण होता है, तो उसके बाद क्या होता है, कार्यवाही क्रिया। उसके बाद मस्तिष्क आदेश देता है व्यक्ति को व्यवहार करने के लिए। तो कार्यवाही क्रिया होती है जो शरीर के ऐसे अंग जो क्या होते हैं कि कर्म, जिसको हम कर्मेंद्रिया बोलते हैं, ठीक है। ज्ञानेंद्रिया क्या होते हैं, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, अनुभव प्राप्त करते हैं, और कर्मेंद्रियों के माध्यम से क्या है, हम कोई कार्य करते हैं, ठीक। जैसे हाथ पैर आपका है तो ये सब क्या है, कर्मेंद्रिया है, ठीक। तो ये दूसरा है, इस बात का अध्ययन किया जाता है कार्यवाही क्रियाएं कैसे अपना संचालन करती हैं, कैसे कार्य करती हैं, इस बात का अध्ययन आपके शारीरिक मनोविज्ञान में किया जाता है। तीसरा है संवेग। संवेग क्या है, संवेग मतलब होता है कि जो क्रोध है, प्रेम है, घृणा है, ये सब क्या होता है, संवेग होता है। और प्रेरणा का दैहिक विज्ञान, संवेग और प्रेरणा की अवस्था में व्यक्ति कैसे व्यवहार करता है। जब व्यक्ति के अंदर संवेग उत्पन्न होता है तो व्यक्ति के आंतरिक अंगों में क्या परिवर्तन होता है, किन ग्रंथियों का रिसाव होता है या स्राव होता है, इस सब का अध्ययन क्या है आपके शारीरिक मनोविज्ञान में होता है। जैसे कैनन बार्ड कहते हैं कि पहले हमें संवेगों की अनुभूति होती है, तब हम क्या है अनुक्रिया करते हैं, यानी कि पहले हम डरते हैं फिर हम भागते हैं, पहले हमको दुख होता है फिर हम रोते हैं, ठीक है। तो इन सभी का कंप्लीट अध्ययन आपके कहाँ शारीरिक मनोविज्ञान में किया जाता है। चौथा, सीखना तथा स्मृति, कैसे व्यक्ति सीखता है, कैसे अधिगम करता है, कैसे कोई जो है चीज लंबे समय तक याद रहती है, ठीक है। और याद रखने के लिए मस्तिष्क कैसे अपना महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, ठीक। और कोई सूचना कैसे जो है स्मृति में लंबे समय तक दीर्घकालीन स्मृति में स्टोर रहती है, वो कैसे कूट संकेतन होता है, कैसे पुनर्प्राप्ति होता है, कैसे संचयन होता है, ठीक है। इन सब का शारीरिक आधार क्या है, इस सब का अध्ययन क्या है आपके शारीरिक मनोविज्ञान में किया जाता है। बुद्धिमत्तापूर्ण व्यवहार, देखिए कई व्यक्ति आपने समाज में देखा होगा कि कई व्यक्ति जो है बहुत जीनियस होते हैं, प्रतिभाशाली होते हैं, कई व्यक्ति क्या होते हैं एकदम मूर्ख होते हैं, मूढ़ होते हैं, कई व्यक्ति मध्यम होते हैं। तो जो व्यक्ति मूर्ख होते हैं, मूढ़ होते हैं, उसके पीछे क्या है, उसके पेरेंट का फिजिकली कारण क्या है, ठीक है। जैसे कोई एक्सीडेंट हो गया हो या तो कोई अक्षय किरणों का प्रभाव पड़ा हो इत्यादि मुख्य कारण क्या है, इन सब का बहुत जो है वो डीपली अध्ययन क्या है शारीरिक मनोविज्ञान आपका करता है, ठीक है। वो ये देखता है कि शरीर के किन अंगों की खराबी के कारण या किस अंग में डैमेज होने के कारण व्यक्ति क्या है बुद्धिमत्तापूर्ण व्यवहार नहीं कर पाता है, और किन शरीर के अंगों के विकास के कारण व्यक्ति का व्यवहार बुद्धिमत्तापूर्ण हो जाता है या वो जीनियस हो जाता है। अगला है छठवां या लास्ट की निद्रा और जागृति अवस्था के आधार, कि व्यक्ति सोता कैसे है, उसको क्यों नींद आती है, व्यक्ति क्यों जागा रहता है, इस सभी के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको क्या है शारीरिक मनोविज्ञान में मिल जाएगा। कई कई बार मनोवैज्ञानिकों ने ये देखा कि निद्रा, जो व्यक्ति को नींद आता है तो नींद मस्तिष्क में ऐसा कौन सा स्थान है जिससे जो ग्रंथियों का रसायनों का स्राव होता है तो व्यक्ति क्या है नींद के आगोश में सो जाता है।
अब फिर वही किन ग्रंथियों को स्राव होता है कि वो व्यक्ति क्या है, जाग जाता है। ठीक है, ये सभी मतलब आपके जो भी आप एक्टिविटीज करते हैं, जो भी क्रियाएं करते हैं, उसके लिए आपके मस्तिष्क में एक क्षेत्र बनाओ। जैसे आपके ज्ञानेंद्रियां है, ज्ञानेंद्रिया से संबंधित विशिष्ट क्षेत्र आपके मस्तिष्क में, जैसे आंख से संबंधित क्या है, दृष्टि क्षेत्र, कान से संबंधित श्रवण क्षेत्र। ठीक उसी प्रकार से प्रत्येक अंग का मास्टर, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, मास्टर ग्लैंड बोला जाता है ना। यही आपका मास्टर है, यही आपके पूरे शरीर को कंट्रोल करता है। तो सबका क्या है, बटन यहाँ पे है, वो जो बटन को दबाएगा वो बट, उस प्रकार का व्यक्ति क्या है, क्रिया करता है। तो इस सब के बारे में कंप्लीट जानकारी आपको क्या है, शारीरिक मनोविज्ञान के अंतर्गत मिल जाएगा। तो आज के क्लास में हमने जाना कि M.A. 1st year प्रथम सेमेस्टर का ये इंट्रोडक्शन क्लास था। ठीक है, शारीरिक मनोविज्ञान बेसिकली क्या होता है इसको आप आपने आज की क्लास में समझा। ठीक, अगले क्लास में हम यूनिट फर्स्ट का जो पहला टॉपिक है इसको स्टार्ट करेंगे और इस टॉपिक का आपको hand written notes का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप अपने notes को डाउनलोड करके, जहां से notes को डाउनलोड कर सके करके अपने अच्छे notes को बना सकते हैं। ठीक है, आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।